प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है जबलपुर जिले की चिट्ठी। आलेख सुरभी तिवारी, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के अंतर्गत जबलपुर जिले में आज दूसरे चरण के मतदान के लिए वोट डाले जा रहे हैं। इस चरण में जिले के तीन जनपद पंचायत क्षेत्रों मझौली, पाटन और शहपुरा में अब तक मतदान शांतिपूर्ण ढंग से चल रहा है। इन जनपदों में कुल दो सौ सत्तावन ग्राम पंचायतें आती हैं। इनमें से ग्यारह ग्राम पंचायतें ऐसी हैं जो नवगठित हैं। यहां पहली बार मतदान हो रहा है। आज तीनों जनपदों में दो सौ सैंतीस सरपंच, उनहत्तर जनपद सदस्य और सात जिला जनपद सदस्य के लिए मतदान हो रहा है। जबलपुर जिले में दूसरे चरण के चुनाव के लिए कुल तीन लाख चौसठ हजार बावन मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। इनमें से एक लाख सत्तासी हजार दो सौ बाईस पुरुष, एक लाख छिहत्तर हजार आठ सौ ग्यारह महिला और उन्नीस ट्रांसजेंडर शामिल हैं। बहरहाल दूसरे चरण के मतदान वाले जनपद पंचायत क्षेत्रों की बीस पंचायतों में सरपंचों का निर्विरोध निर्वाचन हो चुका है। जबलपुर जिले में भी आज से सिंगल यूज प्लास्टिक सामग्री के उत्पादन और विक्रय पर पूरी तरह से प्रतिबंध लग जाएगा। जबलपुर में करीब पांच इकाइयां सिंगल यूज प्लास्टिक का उत्पादन और विक्रय करती है। लिहाजा उन्होंने भी सिंगल यूज प्लास्टिक का उत्पादन छोड़ प्राकृतिक रूप से समाप्त होने वाले उत्पादों का निर्माण करने का निर्णय लिया है। जिले में सिंगल यूज प्लास्टिक के विकल्प को कॉम्पोस्टेबल प्लास्टिक के रूप में चुना जा रहा है। ये विशेष तरह का प्लास्टिक उत्पाद है जो प्लास्टिक में मक्का, गन्ना के मिश्रण से तैयार किया जाएगा। खास बात यह है कि ये छह महीने में मिट्टी बनकर खाद के रूप में तब्दील हो जाता है। महाकौशल प्लास्टिक उद्योग संघ के अध्यक्ष शंकर नागदेव ने बताया कि सिंगल यूज प्लास्टिक के विकल्प के तौर पर कंपोस्टेबल बायोडिग्रेडेबल उत्पाद तैयार करने के लिए प्रशिक्षण दिया गया है। हाल ही में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वीरांगना रानी दुर्गावती के बलिदान दिवस पर जबलपुर स्थित समाधि स्थल पर उनकी प्रतिमा पर पुष्प अर्पित किए। इस दौरान उन्होंने घोषणा की कि वीरांगना रानी दुर्गावती की शौर्य गाथा पाठ्यक्रम में शामिल होगी और उसे बच्चों को पढ़ाया जाएगा। जबलपुर जिले में भी आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। इस मौके पर केंद्रीय संचार ब्यूरो द्वारा वृहद स्तर पर योगोत्सव मनाया गया। प्रकृति के सानिध्य में ये कार्यक्रम तिलवारा घाट स्थित गांधी स्मारक में आयोजित किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत में सीबीसी जबलपुर की सहायक निदेशक वर्षा शुक्ल पाठक ने जीवन में योग के महत्व पर प्रकाश डाला। जबलपुर में विश्व सिकल सेल दिवस पर आयोजित एक कार्यशाला का शुभारंभ राज्यपाल मंगूभाई पटेल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया और प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी ने दीप प्रज्वलित कर किया। कार्यशाला को संबोधित करते हुए राज्यपाल ने सिकल सेल की रोकथाम के लिए केंद्र और राज्य सरकार द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रम की सराहना की।
जबलपुर में जल, जंगल और जमीन के प्रणेता अमर शहीद आदिवासी नेता बिरसा मुंडा की एक सौ बाईसवीं पुण्यतिथि मनाई गई। आधारताल चौराहे पर स्थापित आदिवासी नेता बिरसा मुंडा की आदमकद प्रतिमा पर पुष्पांजलि अर्पित कर उनका पुण्य स्मरण किया। जबलपुर शहर इंदौर के बाद अब भोपाल और ग्वालियर के साथ हवाई संपर्क से भी जुड़ गया है। गौरतलब है कि जबलपुर भोपाल विमान सेवा का औपचारिक उद्घाटन इकतीस मई को केंद्रीय उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया द्वारा किया जा चुका था। नई विमान सेवा से जबलपुर से भोपाल एक घंटे और ग्वालियर की दूरी ढाई घंटे में पूरी की जा सकेगी। शासकीय सेठ गोविंद दास जिला अस्पताल विक्टोरिया में बिस्तरों की संख्या बढ़ाने को लेकर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में भोपाल से वर्चुअल भूमि पूजन किया। जिला चिकित्सालय विक्टोरिया में वर्तमान में कुल दो सौ पिचहत्तर बेड हैं, जिसके बाद बेड की संख्या पांच सौ पच्चीस हो जाएगी। जबलपुर जिले में प्री मानसून ने दस्तक दे दी है। यहां दिन में धूप के बाद शाम को लगातार बारिश हो रही है। वहीं गर्मी से लोगों को राहत मिली, तापमान में भी गिरावट आई है। कल शाम जबलपुर जिले के कई इलाकों में करीब दो घंटे लगातार तेज बारिश होने से पूरा शहर जलमग्न हो गया। छोटे बड़े नाले उफान पर आ गए। वहीं सड़कों पर डेढ़ से दो फीट पानी भर गया। कॉलोनियों में भी लोगों के घरों में पानी भर गया। बारिश के साथ ही तेज आंधी भी चली। इससे पेड़ टूट गए, जिससे कई इलाकों में बिजली आपूर्ति भी बाधित हुई। फिलहाल मौसम विभाग ने गरज चमक के साथ ही बारिश जारी रहने की संभावना जताई है। जबलपुर जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।